चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग question नंबर एट को सॉल्व करते हैं। देखिए question नंबर एट में हमें क्या दिया है, हमें दिया है यदि यहाँ पे मैं डिटरमिनेंट दिया है इज इक्वल टू दूसरा डिटर्मिनेंट दिया है, तो x बराबर है, हमें x का मान निकालना है। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। हमें क्या दिया है, हमें दिया है सारणिक एक्स दो अट्ठारह x is equal to six two eighteen six. हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, सॉल्व कर लीजिए क्या हो जाएगा, टू क्रॉस टू का सारणिक है तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इससे इसमें मल्टीप्लाई कर दें, तो एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करिएगा तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस दो को अट्ठारह से मल्टीप्लाई करिए तो दो अट्ठारह में कितना हो जाएगा, छत्तीस इज इक्वल टू इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, इस सिक्स को मल्टीप्लाई कर दीजिए, इस सिक्स के क्या हो जाएगा, छह चौक छत्तीस माइनस इस दो को अट्ठारह से मल्टीप्लाई करिए, दो को अट्ठारह से मल्टीप्लाई करिए क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स, और thirty six minus thirty six क्या हो जाएगा, जीरो, और यहाँ से क्या हो गया, x square minus thirty six. इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको आप लोग सोचिए कैसे लिख सकते हैं। यहाँ से ए क्या है, ए स्क्वायर, चलिए लिखिए ए स्क्वायर माइनस छत्तीस को कैसे लिख सकते हैं, सिक्स का square is equal to zero, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। यहाँ से देखिए A square minus B square कैसा बन रहा है, A square minus B square के बराबर बन रहा है, और इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी, ऐसा लिख सकते हैं। तो लिख दीजिए, एक ब्रैकेट में हो जाएगा एक्स प्लस सिक्स और दूसरे में हो जाएगा x minus six is equal to zero, ऐसा है। और यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, if x plus six is equal to zero तो क्या हो जाएगा, x is equal to minus six, और अगर x माइनस छः इज इक्वल टू जीरो है तो क्या हो जाएगा, x बराबर सिक्स। यानी कि हमारे पास जो x है उसकी वैल्यू क्या है, प्लस माइनस सिक्स। तो आप लोग देखिए कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी, हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने question नंबर एट को सॉल्व किया। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए, अगर आप लोगों को ज़रा से भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.